तो हे नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो में स्वागत है। यहाँ पे यार काफी दिनों से मेरे पास लगातार एक ही कमेंट आ रहा था, प्लीज यार Redmi Note 8 Pro के ऊपर Custom ROM की वीडियो बनाइए, कैसे इंस्टॉल करना है पूरा इंस्ट्रक्शन बताइए। जब से मैंने यार आप लोगों को बताया था MIUI 12 install करना, अगर आपने वो नहीं देखा है तो जाके देख सकते हो। उसके बाद से बहुत सारे लोगों का आने लगा यहाँ पे कमेंट। तो आज मैं फाइनली आपके लिए वीडियो लेके आ गया हूँ जिसमें आपको फुल प्रोसेस बताऊंगा स्टार्टिंग से एंड तक का कि किस तरीके से आप Custom ROM यहाँ पे फ्लैश कर सकते हो। एक चीज यार मैं पहले आपको बता दूं कि ये चीज आप पूरा एंड से स्टार्टिंग से एंड तक फॉलो करना वीडियो को, उसके बाद अपना यार तैयारी करना यहाँ पे अगर आप Custom ROM में Redmi Note 8 Pro में जाना चाहते हो, क्योंकि आपका डिवाइस यहाँ पे यार मीडियाटेक के ऊपर बेस्ड है तो थोड़ा सा उसमें यहाँ पे प्रॉब्लम आ जाती है, क्योंकि बहुत जल्दी ब्रेक होने के आपके फोन के मतलब पूरा <laughs> पत्थर बन जाएगा, कुछ काम नहीं होगा, उसके चांसेस रहते हैं। इसलिए जो हम स्टार्टिंग में मेथड एंड तक करेंगे उसमें आपको एक ये चीज बेनिफिट मिल जाती है कि बाई चांस मान लो आपका फोन में कोई प्रॉब्लम भी हो जाती है तो आप उसको घर बैठे बैठे रिकवर कर सकते हो बिना किसी प्रॉब्लम के, आपको कोई भी एक्स्ट्रा रुपए खर्च करने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो इसलिए यार सबसे पहले तो thanks कहना चाहूंगा सभी डेवलपर लोगों को जिन्होंने ये मेथड बताया है, बनाया है आप सभी के लिए। तो उन लोग के लिए तो सबसे बड़ा thanks यहाँ पे है जो भी डेवलपर लोग यहाँ पे ये सारा काम कर रहे हैं। तो चलिए वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। उससे पहले आपको बता दूं कि जो जो फाइल यहाँ पे यूज होनी है सभी चीज का लिंक आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप पहले जाके वो लिंक से सब चीज डाउनलोड कर लेना जो जो चीज यहाँ पे आपको जरूरत पड़ने वाली है। अब यहाँ पे आपको बता दूं कि पहले अभी यार अगर आप MIUI 11 Android 10 के ऊपर हो या MIUI 12 Android 10 Android 10 के ऊपर जो हो, तो आपको सबसे पहले यार अपना डाउनग्रेड करके MIUI 11 Android 9 के ऊपर जाना होगा। यहां पे देख सकते हो मैं हूं MIUI 12 के ऊपर और यहां पे मैं अब इसको करूंगा डाउनग्रेड MIUI 11 Android 9 के ऊपर। ये करना एक ही बार के लिए बस जरूरी है ताकि यहां पे यार जो एक चीज है प्री लोडर जिसकी मदद से अगर आपका फोन ब्रिक भी हो जाता है, वो Anti-Brick रहता है, तो वो आपको यहाँ पे आपके फोन को रिकवर कर पाए। अगर आप वो नहीं करते हो तो यार अगर आपके फोन में कोई भी दिक्कत आती है तो आपका मदरबोर्ड तुरंत उड़ जाएगा। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये चीज आप पूरा स्टार्टिंग से कर लो ताकि बस एक बार का करने का रहता है, उसके बाद आजीवन आराम से आप यहाँ पे जो भी Custom ROM चलानी है वो Custom ROM बिना किसी प्रॉब्लम के चला सकते हो। तो सबसे पहले तो हम चलते हैं पीसी की तरफ, जहां पे मैं आपको यहां पे दिखाता हूं कि किस तरीके से आप एंड्रॉइड 9 की रोम फ्लैश कर सकते हो अगर आप MIUI 12 में हो एंड्रॉइड 10 के ऊपर बेस्ड या MIUI 11 में हो एंड्रॉइड 10 के ऊपर बेस्ड। अगर आप पहले से ही एंड्रॉइड 9 के ऊपर हो तो ये मेथड को आप स्किप कर सकते हो, उसके बाद का जो मेथड है आप वो आगे यहाँ पे फॉलो कर लेना। तो चलिए जल्दी से चलते हैं पीसी स्क्रीन के ऊपर, यहाँ पे आपको दिखा देता हूं। उससे पहले बता दूं ये चीज करने से पहले यार आपके फोन का बूट लोडर अनलॉक होना जरूरी है, तो फोन का बूट लोडर आप अनलॉक कर लेना, लोडर अनलॉक। और अगर आपको MIUI 12 में जाना है तो उसके ऊपर मैंने वीडियो पहले से बनाया है, आप वो वीडियो जाके देख सकते हो। तो चलो पहले चलते हैं यहाँ पे एंड्रॉइड 9 को फ्लैश कर लेते हैं। सो, यहाँ पे हम आ गए अपने पीसी स्क्रीन के ऊपर। अब यहाँ पे आपको कुछ फाइल्स चाहिए होगी तो सभी का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और यहाँ पे हम सबसे पहले फ्लैश करेंगे एंड्रॉइड 9। तो एंड्रॉइड 9 के लिए आपको ये फास्टबूट रोम यहाँ पे फ्लैश करनी होगी। आप से डाउनग्रेड नहीं कर सकते, तो ये चीज ध्यान रखना। और मेरा डिवाइस है ग्लोबल इंडियन वाला, तो मैंने यहाँ पे ये इंडियन वाले को डाउनलोड करा है। अगर आपका ग्लोबल है तो आप ग्लोबल फास्टबूट रोम को डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे हम इसको मी फ्लैश टूल प्रो की मदद से इसको यहाँ पे फ्लैश करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले तो हम यहाँ पे इसको फ्लैश कर लेते हैं। मैं मी फ्लैश टूल प्रो की मदद से आपको यहाँ पे फ्लैश करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसको इंस्टॉल कर लिया है और इंस्टॉल होने के बाद आपको ये कुछ इस तरीके का मिलेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये मी फ्लैश का आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे आने के बाद आपको सेलेक्ट पे जाना है और यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा एंड्रॉइड 9 की रिकवरी जो भी आपने यहाँ पे रखी हुई है। अगर आपके डिवाइस में ऑलरेडी है सेव, आपके में एंड्रॉइड 9 है तो आपको ये करने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे ये फाइल मिल जाएगी, आपको इसको ओके करना है। पहले फाइल को एक्सट्रैक्ट कर लेना, उसके बाद आपको ओके करना है। एक बार आप रिफ्रेश करोगे और अपने फ़ोन को ऑब्वियसली आपको फास्ट बूट मोड में बूट करना है। उसके लिए सबसे पहले आपको इसको पावर ऑफ करके भी आप कर सकते हो या रिबूट में आप यहाँ पे जो वॉल्यूम डाउन बटन है उसको टैप करके इसको फास्ट बूट मोड में बूट यहाँ पे करना होगा। तो फास्ट बूट बूट में यहाँ पे बूट हो जाएगा। तो फास्ट बूट बूट में यहाँ पे फोन आपका बूट हो जाता है। उसके बाद हमको यहाँ पे जाना है और आपको यहाँ पे एक चीज ध्यान रखना है कि नीचे आप क्लीन ऑल एंड लॉक पे टैप मत करना, आप यहाँ पे सिंपली क्लीन ऑल पे ही टैप करना। हम यहाँ पे जाएंगे, सेलेक्ट कर लेंगे अपनी रोम को और एक बार रिफ्रेश में टैप करके आपको यहाँ पे शो करने लगेगा। वैसे मैं आपको एक एडवाइस दे दूं कि आप अपनी रोम जो है जहां पे एक्सट्रैक्ट करोगे वो लोकल डिस्क सी के अंदर ही रखना। अगर आप वहां पे नहीं रखोगे तो आपको एंटी रोल बैक की एरर देखने को मिल जाएगी। तो ये एक चीज कॉमन चीज है, लेकिन आप यहाँ पे सी में रख लेना। उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे कि आपको ये ऑटोमेटिकली फ्लैशिंग वगैरह शुरू हो जाएगी। इससे आपका यहाँ पे डेटा सब डिलीट हो जाएगा, तो बैकअप जरूर से लेके रखना। और ध्यान रखना नीचे आपने क्लीन ऑल ही सेलेक्ट करके रखा है सिर्फ, आप ये मत सेलेक्ट करना क्लीन ऑल एंड लॉक, वरना आपको बूट लोडर फिर से अनलॉक करना पड़ेगा। अब यहां पे आपको सिंपली वेट करना है आपका फोन ऑटोमेटिक रिब्यूट जब तक ना हो। तो हम इस, इस चीज को स्किप कर देते हैं, थोड़ा आगे बढ़ा देते हैं। जैसे ही हमारा ये चीज फ्लैश हो जाती है मैं आपको दिखा दूंगा कि आगे आपको क्या यहाँ पे करने की जरूरत पड़ने वाली है। सो, अब आप देखोगे यहाँ पे फोन ऑटोमेटिकली रिबूट हो गया है और यहाँ पे हमारी जो रोम है फ्लैश हो गई है। आपको कुछ रिजल्ट में एरर दिखा हुआ मिलेगा, लेकिन उससे घबराना नहीं, आपका यहाँ पे रोम जल्दी से फ्लैश हो गई है। अब यहाँ पे हम आगे काम कर लेते हैं कि क्या करना है जब ये रोम आपके यहाँ पे फ्लैश हो जाए। तो सबसे पहले तो इसको हम बूट हो जाने देते हैं। बूट होने के बाद हम इसको रिबूट करेंगे फास्ट बूट मोड में फिर से, और हम फिर से अपने कंप्यूटर में जाके एक दो फाइल को जो कि फ्लैश करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट फाइल है, उसको यहाँ पे हम फ्लैश करेंगे। सो, आप देख सकते हो फोन हो गया है आपका सक्सेसफुली बूट। आपको कुछ इस तरीके का लिखा हुआ आएगा डिवाइस is locked. तो इसको हम यहाँ पे कुछ नहीं करना है, फिर से हमको जाना है यहाँ पे रिबूट में और हमने फोन को बूट करना है फास्ट बूट मोड के अंदर फिर से। तो इसको लॉन्ग प्रेस करके आप वॉल्यूम डाउन बटन और पावर बटन को एक साथ प्रेस करके रखोगे ताकि आपका फोन यहाँ पे फास्ट बूट मोड में जल्दी से बूट हो जाए। फास्ट बूट मोड में बूट हो गया है और हमारा कंप्यूटर से ऑलरेडी कनेक्टेड है। तो अब हम चलते हैं फिर से कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ।
यहाँ पे आपको फोल्डर मैंने सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो सबसे पहले तो आपको ये जो एबीडी सेटअप देखने को मिल रहा है, आप इसको एक बार इंस्टॉल कर लेना। वाई वाई प्रेस करके आपको इंस्टॉल करना है, वो हो जाएगा। उसके बाद आपको नीचे आना है, फोल्डर देखने को मिलेगा प्ली लोडर फिक्स नो ब्रेक, आपको ये देखने को मिलता है। इसके अंदर अब आपको आने के बाद जो कि सबसे फर्स्ट नंबर पे फ्लैश का आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा, जो कि आपको वन लिखा हुआ है, आपको उसको सिंपली उस पर टैप करना है और यहाँ पे देख पाओगे ये ऑटोमेटिकली यार आपके फोन में सभी चीजों को फ्लैश कर देगा। Thanks to santosh developer है जिन्होंने डेवलप पूरा करा है। अब यहाँ पे आपको कोई भी प्रेस करनी है एनी की, तो यहाँ पे ये खत्म हो जाएगा। अब हम यहाँ पे अपने फोन में देखेंगे और इसको हम यहाँ पे बूट करेंगे अपने फोन को, जो नया बूट मेनू आ जाएगा। उसके लिए आपको वॉल्यूम बटन और पावर अप बटन दोनों को एक साथ यहाँ पे आपको प्रेस करके रखना होगा। आप देखोगे कि छोटा सा आपको एक नया बूट मेनू देखने को मिल जाएगा। तो ये बूट मेनू थोड़ा डिफरेंट टाइप का आपको देखने को मिलता है as compare to T W R P, लेकिन ये आपको यहाँ पे ये हेल्प करता है कि आपका फोन कोई ब्रेक वगैरह ना हो, इस चीज के अंदर आपको ये बहुत ज्यादा हेल्प यहाँ पे करता है। तो इसको हम बूट कर लेते हैं जल्दी से पहले यहाँ पे। तो अब यहाँ पे आप ऊपर पढ़ सकते हो कि वॉल्यूम अप से आप यहाँ पे कोई भी ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हो, वॉल्यूम डाउन से ओके मतलब वो ऑप्शन आपका सेलेक्टेड हो जाएगा। तो यहाँ पे हमको बूट करना है रिकवरी में नहीं, फास्ट बूट मोड के अंदर रिकवरी हमको अब फ्लैश यहाँ पे करनी है। तो फास्ट बूट मोड में जाके आपको यहाँ पे डाउन वाले को दबा देना है और यहाँ पे देखो आपका फास्ट बूट मोड आ गया है। अब यहाँ पे हम non C F W T W R P को फ्लैश करने वाले हैं। ये सी डब्ल्यू एफ एक नया टर्म है जिसकी हेल्प से यार अब और आपका प्रोटेक्टेड हो गया है यहाँ पे फोन। तो बस आप इतना ही जान लो तो काफी बढ़िया है। अब यहाँ पे हम कनेक्ट कर लेंगे अपने फोन को कंप्यूटर की हेल्प से। सो अब यहाँ पे हम आ गए अपने पीसी की तरफ। तो यहाँ पे आपको अब जो दूसरी फाइल देखने को मिलती है इसी के अंदर flash non C F W T R W R P, हमको इस पर टैप करना है और यहाँ पे ये ऑटोमेटिकली आपके फोन के अंदर टी डब्ल्यू आर पी को यहाँ पे इजीली फ्लैश कर देगा। अब ये आपका यहाँ पे काम हो जाता है। अब यहाँ पे हमको अपने फोन को बूट करना होगा रिकवरी मोड के अंदर। तो अब यही फिर से हम करेंगे और इस बार हम सेलेक्ट कर लेंगे रिकवरी मोड, जिसमें आपका फोन अब टी डब्ल्यू आर पी रिकवरी में बूट हो जाएगा। तो इसको यहाँ पे हम जल्दी से बूट कर लेते हैं टी डब्ल्यू आर पी रिकवरी में। यहाँ पे आप देख सकते हो, तो यहाँ पे अब हम सेलेक्ट कर लेंगे रिकवरी और यहाँ पे वॉल्यूम डाउन प्रेस करेंगे और आपका यहाँ पे फोन रिकवरी के अंदर बूट हो जाएगा। रिकवरी के अंदर बूट होने के बाद हमको यहाँ पे जो भी फाइल है एक दो, जैसे कि आपकी रोम की फाइल हो गई और एक Anti-Brick की एक और फाइल है जो कि सी डब्ल्यू एफ वाली है, आपको उसको अपने फोन से, अपने पीसी से अपने फोन के अंदर ट्रांसफर यहाँ पे कर लेना है। वो हम ट्रांसफर कर लेते हैं, आपको जल्दी से दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे कनेक्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो जाते हैं इसको कनेक्ट कर लेंगे और माउंट आप यहाँ पे अनेबल हो आपका, ये चीज़ ध्यान रख लेना, और सिस्टम भी हो, यहाँ पे हम इसको छोड़ देते हैं यहीं पे। अब आ जाते हैं पीसी की तरफ। इसका भी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। एक ये आपको फाइल देखने को मिलती है जिसमें आपको बेजोनिया डॉट I N लिखा हुआ मिलेगा। ये आपके अगर इंडियन डिवाइस है तो उसके लिए है, अगर आपका डिवाइस बाई चांस Global है तो आप उसमें Global वाला फ्लैश करना, दोनों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। इसको हम सिंपली सेंड कर देंगे यार अपने डिवाइस के अंदर। उसके बाद अगर आपको जो भी रोम इसके अंदर फ्लैश करनी है हम उसको भी यहाँ पे सेंड कर देंगे आपके डिवाइस में। तो ये चीज़ आपको बस फर्स्ट टाइम ही फ्लैश करनी है, जो कि आपको ये बिजोनिया ए डब्ल्यू ए टेन की CFW ये देखने को मिलती है। उसके बाद बार बार आप कोई भी दूसरी रोम CWF based वाली फ्लैश करोगे तो उसमें ये चीज़ आपको बार बार फ्लैश करने की जरूरत बिल्कुल नहीं पड़ने वाली है। तो इसको अब हम जल्दी से कॉपी कर लेते हैं अपने फोन के अंदर। उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि आगे अब क्या करना है, क्योंकि अब मोस्टली सारा काम हो गया है। बस एक बार और आपको एक दूसरी TWRP फिर से फ्लैश करनी होगी और आपकी रोम यहाँ पे इजीली अब फ्लैश हो जाएगी। यस, आराम से आप यहाँ पे कोई भी रोम यूज करना चाहो अब उसको कर पाओगे बिना किसी प्रॉब्लम के। तो ये एक अच्छी चीज यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे हमारी रोम हो गई है। आप यहाँ आपको आपको दिखा दूं TWRP के अंदर इसको डिस्कनेक्ट कर देते हैं और यहाँ पे TWRP आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे वाइप में जाना है, एडवांस वाइप में आपको सभी को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है इंटरनल स्टोरेज को छोड़ के, और स्वाइप टू वाइप आपको यहाँ पे इसमें कर देना है। ये स्वाइप टू वाइप यहाँ पे आपका डन हो जाएगा और देख लो ये आपको हो गया। एंड बैक जाना है। अब आपने यहाँ पे सबसे पहले तो जो CWF वाला जिप है जो कि ये आपको देखने को मिलता है, ये आपको सेलेक्ट करना है और इसको यहाँ पे कंफर्म फ्लैश यहाँ पे कर देना है। ये आपके फोन के अंदर आपको अलग-अलग चीज फ्लैश कर देगा जिससे आपके फोन में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और इसके बाद अब हम जाएंगे अपनी Custom ROM जो भी आपको फ्लैश करनी हो। इस टाइम पे मैं पिक्सल एक्सपीरियंस प्लस रोम यहाँ पे फ्लैश कर रहा हूँ, उसको यहाँ पे फ्लैश कर देंगे। अब यहाँ पे देखो मेरे रोम में गूगल एप्स पहले से इंस्टॉल है तो गूगल एप्स मुझे इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर बाई चांस आप कोई ऐसी रोम फ्लैश कर रहे हो जिसके अंदर गूगल एप्स इंस्टॉल नहीं है तो आप इस रोम को फ्लैश करने के बाद ही गूगल एप्स यहाँ पे फ्लैश कर देना। ध्यान रखना अभी आप मैजिक्स वगैरह बिल्कुल भी फ्लैश ना करना, ना ही कोई अलग से चीज आपको यहाँ पे अभी फ्लैश करनी पड़ेगी। आपको ये चीज फ्लैश हो जाएगी। उसके बाद आपको जाना होगा अपने फोन का फॉर्मेट डेटा करना होगा। तो बैकअप आपने बनाया कि नहीं बनाया स्टार्टिंग में, तो बैकअप जरूर से बना लेना। ये एक चीज आपको यहाँ पे ध्यान रखनी होगी कि बैकअप आपके डिवाइस का है पूरी तरीके से। और एंड में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको वापस जाना है MIUI ROM में तो कैसे जा पाओगे। आप यहाँ TWRP से MIUI ROM में वापस नहीं जा सकते, तो बिल्कुल भी ट्राई उसको मत करना, वरना फोन आपका ना कोई भी नहीं बचा सकता, सीधे सर्विस सेंटर जाना आपको यहाँ पे पड़ जाएगा। तो यहाँ पे जल्दी से रोम को हम यहाँ पे फ्लैश हो जाने देते हैं बिना टाइम गवाए। ओहो, और हो गई रोम फ्लैश। अब यहाँ पे बैक जाएंगे और आपको वाइप में जाके फॉर्मेट में YES type करना है एंड यहाँ पे ओके कर देना है और आपका यहाँ पे डेटा जो है सफा चट आपका पूरा हो जाएगा। ये होने के बाद आपको अभी रिबूट टू सिस्टम नहीं करना है, आपको करना है रिबूट और रिबूट टू बूट लोडर आपको यहाँ पे करना होगा। अब यहाँ पे हम रिबूट टू बूट लोडर कर देंगे एंड यहाँ पे अब एक बार आखिरी चीज जो बची है आपके पीसी से कनेक्ट करना होगा और एक आखिरी फाइल को आपको यहाँ पे फ्लैश करना होगा।
तो इसको कनेक्ट कर लेते हैं पीसी से। अब पीसी में चलें तो आखिरी फाइल आपको एक और देखने को मिलती है इसी के अंदर, जिसमें आपको थ्री नंबर देखने को मिलेगा। ये आपकी दूसरी TWRP है, इसके अंदर फ्लैश हो जाएगी। आपको ये बस फर्स्ट टाइम करना है। तो इस पर अभी हम टैप कर देंगे और ये ऑटोमेटिकली आपके लिए यहाँ पे TWRP को भी फ्लैश यहाँ पे कर देगा। एनी की टू कंटिन्यू और TWRP हो गई। अपने फोन को आप डिस्कनेक्ट करो। अब सिंपली पावर बटन आप यहाँ पे दबाओ और आपका फोन बूट हो जाएगा आपकी Custom ROM के अंदर। जी हाँ जी हाँ, आपके फोन के अंदर Redmi Note 8 Pro के अंदर Custom ROM अब आ गई है। अब यहाँ पे एक बूथ होती है, जब तक मैं आपको एक दो चीज यहाँ पे बता दूं कि अगर आपका फोन बाय चांस मान लो कोई चीज आपने करी ऐसे ब्रेक हो जाता है, तो आपने जैसे स्टार्टिंग में देखा मैंने यहाँ पे कस्टम जो कि MIUI 11 Android 9 की जो रोम थी उसको फ्लैश करा यहाँ पे अपने डिवाइस में, तो सेम उसी तरीके से अगर आपके फोन में ऐसा कुछ हो जाता है तो आप उसको फ्लैश कर सकते हो एसपी फ्लैश टूल की वजह से या जो मी फ्लैश टूल आपको देखने को मिलता है उसकी हेल्प से। तो आपको यहाँ पे कोई सर्विस सेंटर जाने की जरूरत नहीं पड़ती है। इसीलिए हमने जो स्टार्टिंग में फाइल फ्लैश करी थी वो इसी चक्कर में इसको करी थी ताकि आप यहाँ पे रिकवर कर पाओ। अब यहाँ पे बात कर लें कि अगर आपको वापस जाना है MIUI 12 के अंदर तो उसके लिए क्या करना होगा, तो उसके लिए भी आपको सेम मेथड से अपनी यहाँ पे यार फास्ट बूट रोम को फ्लैश करना होगा, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही दिखाया था। आप यहाँ पे TWRP से फ्लैश करके MIUI 12 में नहीं जा सकते, तो ये चीज आप करना भी मत भूल से, ये चीज यहाँ पे ध्यान रखना। और अभी हम लोगों ने CFW वाली TWRP को डाला है, तो अब आपके पास जो भी रोम आप फ्लैश करोगे तो उसमें एक चीज जरूर से ध्यान से पढ़ लेना कि वो CWF compatible है कि नहीं है। अब मोस्टली सारी रोम कंपेटेबल आपको देखने को मिल ही रही है, CWF के साथ आ ही रही है, तो आप उसको सिंपली आप फ्लैश कर पाओगे बिना किसी चीज के और लफड़ा आपको पीसी वाला नहीं देखने को मिलेगा। सिंपली आप जैसे आप रोम फ्लैश करते थे TWRP में जाके वाइप ऑल करके और रोम को फ्लैश करके बस आपका हो जाएगा। यहाँ पे आ गया है पिक्सल एक्सपीरियंस रोम, थोड़ा सा यूज करूंगा, उसके बाद आपको रिव्यू भी दूंगा जरूर से। तो stay tune to channel, video को सब्सक्राइब, हाँ, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। कोई भी दिक्कत हो हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और यहाँ पे Redmi Note 8 Pro का जो कि मेन टेलीग्राम का ग्रुप है उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और वहां पे भी आप हेल्प ले सकते हो। साथ ही साथ XDA में जाके एक Megathread है उसको भी पढ़ना मत भूलना, उसमें भी और कई ज्यादा इन्फो आपको देखने को मिल जाएगी, जिससे आपको यहाँ पे यार एक्सपीरियंस जो है आपका फ्लैशिंग का Custom ROM का वो आपका और भी बेहतर हो जाएगा। होपफुली इस वीडियो में बस इतना ही, मिलूंगा आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye, see you in next video. और वीडियो को लाइक किए बिना मत जाना यार, बहुत मेहनत लगी वीडियो बनाने में। Bye bye.